19 नुवंबर 2017 को विश्व शौचाले दिवस के रूप में मनाया गया जिसकी थीम वेस्ट वाटर और फीकल स्लज मैनेजमेंट यानि अपशिष्ट जल एवं मलयुक्त गाद प्रबंधन थी क्या आप जानते हैं कि फीकल स्लज मैनेजमेंट क्या होता है दरसल मानव अवशिष्ट के उचित निपडान की अचूप और कारकर व्यवस्था को ही फीकल स्लज प्रबंधन कहा जाता है ताकि मानव अवशिष्ट का बिना किसी लीकेज के सुरक्षित संग्रहन होता रहे और ये किसी भी प्रकार के प्रदूशन की वजह ना बनने पाए अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर मानव अवशिष्ट का उच्चार क्यों जरूरी है तो हम आपको बता दें कि मानव अवशिष्ट बढ़ते प्रदूशन की बड़ी वजह है भारत में खुले में शौच की दर विश्व की 60 पीसदी है शहरी विकास मंत्राले के मताबिक गैर अधी सूचित मलिन बस्तियों में 51 प्रतिशत घरों में शौचाले नहीं है ऐसे में ये लोग खुले में शौच करते हैं और फिर ये अपशिष्ट खुली नालियों और अन्य जल निकायों में बहता है इ खुले में शौच पर नियंतरण लगाने में खामिया भी हासल की है इससे लोगों में शौचालियों के इस्तमाल को लेकर भी जागरुकता बढ़ी है पिछने कुछ वर्षों में सरकारी मदद से दूर दराज गाउं में घर-घर करोणों शौचाले बनवाए गए इससे मज साथ-साथ हमारे समाज और देश को स्वच रखने के लिए मानव अपशेष्ट का सही धंसे निस्तारण भी जरूरी है तभी हम अपने जल जंगल और जमीन को स्वच रख सकते हैं तो चलिए जानते हैं कि मानव अपशेष्ट का सही प्रबंधन कैसे किया जाए दरसल एक आ शहरी आवादी जो मूल रूप से महानगरों में रहती है उसे ये प्रणाली उपलब्ध है अगर बात करें छोटे कस्वों और गाउं की तो यहां ज्यादातर लोग एक अलग सीवरेज तंत्र का इस्तिमाल करते हैं जिसे ऑन साइट तंत्र भी कहा जाता है इसमें सेप्टिक के तहत इसमें मल अप्षिष्ट को विशेश वाहनों से ट्रीन्मेंट प्लांट तक ले जाया जाता है जहां इसका सुरक्षित और कारगर उपचार किया जाता है 2011 की जन गणना के अनुसार केवल 32.7% शहरी परिवार पाइप वाली सीवर प्रणाली से जुड़े हैं जबकि 38.2% परिवार अपने मल का निप्टारा, सेप्टिक टैंक और 7% गढधा यानि पिट शौचालियों में करते हैं आंकड़ों से पता चलता है कि हमें इस दिशा में और कई ठोस कदम उठाने की जरुवत है ऐसे में इस लक्ष को पूरा करने के रास्ते में कई बड़ी चुनौतियां भी हैं जिन्हें पूरा किये बगएर स्वच्छता के सपने को साकार नहीं किया जा सकता मलय उक्तगाद प्रबंधन में चुनौतियां केंद्रिय प्रदूशन नियंटरन बोर्ड यानि CPCB के अनुसार भारत के 8000 कस्वों में से केवल 160 कस्वों में ही सीवेज सिस्टम और सीवेज उपचार सैयंत्र उपलब्द है ऐसे और नए सैयंत्रों का निर्मान जरूरी है सर्वेक्षणों से पता चला है कि पुराने ओन साइट तंत्र उचित तरिके से निर्मित नहीं किये गए हैं ये सरकार द्वारा जारी सेप्टिक टैंक और पिट के मानक डिजाइनों पर आधारित नहीं है खराब डिजाइन वाले इन कड़ों से पेजल के प्रदूशित हो जाने की संभावना रहती है ऐसे में नए शौचालियों के साथ साथ पुराने शौचालियों की मरमत का काम भी जरूरी है कस्बों और गाओं में मलिय अप्षिष्ट को आज भी हातों से उठाया और ढोया जाता है इससे बीमारियों का खत्रा बढ़ता है लिहाजा अप्षिष्ट का प्रबंधन विशेश वाहनों से किया जाना अवश्यक है ऐसे में ग्राम पंचायत और नगरपालिकाओं में मल्ड होने वाले वाहनों की संख्या सुनिश्चित की जाए सरकार के साथ साथ हमारी भी कुछ दिम्यदारियां है जिहें निभाकर हम खुद को बीमारियों से और बढ़ते प्रदूशन से बचा सकते हैं लिहाजा हमारे लिए ये भी जरूरी है कि हम मलिय अप्षिष्ट प्रबंधन को लेकर कुछ सावधानिया बरते खुले में शौच का भहिशकार करें पुराने सेप्टिक टैंकों की मरमत कराएं टैंकों की नियमेत तोर पर सफाई कराएं स्वच्चता के प्रती जागरुक बने और सरकार द्वारा दी गई मदद का लाभ उठाएं स्वच भारत मिशन के तहट सरकार्दे गाओं में शौचालियों के निर्माण के लिए गरीबों को सबसिडी देने जैसे कई सराहनिय कतम उठाए है शहरों में भी स्वचता पर ठोस नीतिया निर्धारित की गई है सरकार ने सीवेश ट्रीक्मेंट सैयंत्रों के निर्माण के लिए निवेश बढ़ाया है स्वच भारत मिशन के तहट लोगों की जागरुकता पर विशेश ध्यान देते हुए विग्यापनों पर बड़ा बजट निर्धारित किया गया है याद रखिए स्वच्छता का सीधा संबंध मानव स्वास्थ्य से है यदि मानव मल का प्रबंधन और उचा ठीक तरीके से नहीं किया जाता है तो ये खाद्य श्रिंखला में शामिल होकर उसे गंभीर रूप से प्रदूशित कर सकता है और हमारे स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकता है इसलिए स्वच्छता के प्रति सजग रहें और अपने पर्यावरण को स्वच्छ बनाएं क्योंकि स्वच्छता हमारा करता भी नहीं बल्कि अधिकार है